हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स की कुछ एक प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करने वाले हैं, जिसमें से फर्स्ट प्रॉपर्टी हमने चूज़ की है कैटालिटिक प्रॉपर्टी। तो कैटालिटिक प्रॉपर्टी होती क्या है? कैटालिटिक जो वर्ड है किससे बना है? कैटलिस्ट वर्ड से निकला है। कैटलिस्ट का मतलब क्या होता है? ऐसे सब्सटेंस जिन्हें जब रिएक्शन के अंदर डाला जाता है तो वो क्या करते हैं? रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज कर देते हैं, ठीक है, यानी ये रिएक्शंस के लिए बेनिफिशियल होते हैं। कैटलिस्ट जो होता है ये खुद को इन्वॉल्व किए बिना, मतलब खुद के कंपोजिशन पे और खुद के अमाउंट के ऊपर किसी भी तरीके का कोई इफेक्ट नहीं गिरने देता और रिएक्टेंट को किस में कन्वर्ट करवा देता है? प्रोडक्ट के अंदर। अगर हम क्या डाल देते हैं उसके अंदर? कैटलिस्ट। और जो रिएक्शन हमारी बहुत ही ज़्यादा लंबे टाइम के अंदर प्रोसीड होनी थी वो बहुत ही कम टाइम के अंदर कंप्लीट हो चुकी होती है। यानी कैटलिस्ट जो होता है ये बहुत ही गुड रहता है किन के लिए? किसी भी रिएक्शन के लिए, उसे फास्टली कंप्लीट करवाने के लिए। अब हमारा मेन जो मकसद है, हमें ये चीज़ नहीं पढ़नी, हमें कैटालिटिक प्रॉपर्टी, क्योंकि हम ट्रांजिशन एलिमेंट पढ़ रहे हैं तो ज़्यादातर जो कैटलिस्ट होते हैं, मोस्ट ऑफ द कैटलिस्ट जो हैं वो किसके बने होते हैं? वो डी ब्लॉक एलिमेंट के, डी ब्लॉक एलिमेंट, यानी डी ब्लॉक एलिमेंट्स के अंदर क्या होती हैं? मेटल्स होती हैं, तो उनके बने होते हैं। यानी जो ट्रांजिशन मेटल्स हैं वो किसकी तरह बिहेव करती हैं? ट्रांजिशन मेटल्स जो हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट्स जो हैं वो एज ए कैटलिस्ट किसकी तरह बिहेव करेंगे? एज ए कैटलिस्ट बिहेव करते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि इनके अंदर कुछ ना कुछ खास प्रॉपर्टी होती है। इनके पास क्या खास प्रॉपर्टी है? Number of unpaired electron present होते हैं। नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो प्रेजेंट रहते हैं। सेकंड चीज़ क्या है कि इनके पास N minus one D subshell present होता है, जिसमें वन से लेके टेन तक इलेक्ट्रॉन एग्जिस्ट करते हैं, यानी एक लंबी रेंज के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो प्रेजेंट रहते हैं। और जो ऑक्सीडेशन स्टेट है इनकी वो भी क्या करती है? वरी कर जाती है, ठीक है। तो इन रीजन्स की वजह से जो कैटलिस्ट हैं वो transition element as a good catalyst बहुत ही अच्छा रोल प्ले कर जाते हैं। ओके, ये यहाँ पर काफ़ी सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं ट्रांजिशन एलिमेंट्स के, जैसे हम यूज़ करते हैं एज एन कैटलिस्ट निकल हो गया, ठीक है, वेनेडियम पेंटाऑक्साइड हो गया, आयरन हो गया, प्लेटिनम हो गया, प्लेडियम हो गया। तो इन सबको एज ए कैटलिस्ट यूज़ किया जाता है, as a catalyst. D block के एलिमेंट है सारे, या तो इन्हें डायरेक्ट इस फॉर्म में यूज़ किया जाता है या फिर इनके ऑक्साइड फॉर्म के अंदर यूज़ किया जाता है, लेकिन इन्हें एज ए कैटलिस्ट यूज़ किया जा रहा है। आपने एक बहुत ही फेमस रिएक्शन पढ़ी भी होगी, प्रिपरेशन ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड के अंदर यूज़ की जाती है, जो कॉन्टैक्ट प्रोसेस होती है उसके अंदर। हम ये कहते हैं वहाँ पर कि SO2 को ऑक्सीजन के साथ in presence of vanadium pentaoxide and at some specific temperature and pressure range जब रिएक्ट करवाया जाता है तो ये कन्वर्ट हो जाता है SO3 के अंदर। ओके, तो हमें लगता है कि ये ऑक्सीजन इस SO2 के साथ रिएक्ट कर रहा है तभी तो ये SO3 बना रहा है, लेकिन इन एक्चुअल होता क्या है कि जो V2O5 है ये अपना ऑक्सीजन देता है और किसमें कन्वर्ट हो जाता है V2O4 के अंदर, और साथ में क्या बन जाता है यहाँ पर SO3। ये पेंटाऑक्साइड से टेट्राऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया। भाई कैटलिस्ट तो ये था, यहाँ पे कैटलिस्ट यूज़ किया है हमने, तो कैटलिस्ट SO2 के साथ रिएक्ट करके क्या करवाता है, उसे SO3 में कन्वर्ट करवा देता है और साथ में क्या बनता है V2O4। अब कैटलिस्ट तो एज it is retain होना चाहिए, ये तो इस फॉर्म में अगर चला गया तो ये तो कैटलिस्ट ही कंज्यूम हो जाएगा। फिर क्या होता है, जो V2O4 है ये ऑक्सीजन के साथ, जो इस ऑक्सीजन का हमने यहाँ जिक्र किया है, इसके साथ रिएक्ट करके V2O5 के अंदर कन्वर्ट हो जाता है और इस तरीके से हमारी जो रिएक्शन होती है वो क्या होती है, कंप्लीट हो जाती है। और जितने अमाउंट में जिस टेक्सचर के साथ V2O5 हमने यूज़ किया था सेम वैसे ये ऑब्टेन हो जाता है। ओके, तो ये प्रोसीजर रहता है इस पूरे जो रिएक्शन होती है, जो कैटालिटिक प्रॉपर्टी होती है उनके पीछे। तो बहुत सारी ऐसी ट्रांजिशन मेटल्स हैं जिनके पास suitable large surface area present होता है, फ्री वैलेंसीज प्रेजेंट होती हैं, जो रिएक्टेंट को बहुत ईजिली एब्जॉर्ब कर सकते हैं अपने सरफेस के ऊपर, और इसी वजह से ये as a good catalyst use किए जाते हैं और रिएक्शन के रेट को इंक्रीज़ करते हैं। क्या क्या बताया मैंने यहाँ पर कि इनके पास लार्ज सरफेस एरिया होता है, फ्री वैलेंसीज होती हैं और ये रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को बहुत अच्छे तरीके से अपने ऊपर एब्जॉर्ब कर सकती हैं और उन्हें प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट करवा सकती हैं। इसी वजह से ये रेट ऑफ रिएक्शन को क्या करती है, इंक्रीज़ करवा देती है। तो ये था हमारा कैटलिस्ट के बारे में। अब कैटलिस्ट जो था ये तो कंप्लीट। अब हम बात करते हैं Coloured ions. Okay, coloured ions जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं इनके जो कंपाउंड्स होते हैं वो कलर्ड होते हैं। Most of the transition metal compound जो होते हैं वो कलर्ड होते हैं। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, most of the transition metal, transition metal compounds are coloured. किस रीजन की वजह से होते हैं कलर्ड ये? देखिए इनके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल प्रेजेंट होता है। जो वेकेंट डी ऑर्बिटल होता है वो इस तरीके से हम बना के दिखा सकते हैं, ठीक है। ये डीजनरेटेड डी ऑर्बिटल है। कौन सा ऑर्बिटल है? Degenerated d orbital.
यहाँ पर मैंने इसे बनाया है डीजनरेटेड जो डी ऑर्बिटल है। अब इसके अंदर क्या रहेगा? डीजनरेटेड डी ऑर्बिटल जब लिगेन आके इसे अप्रोच करेंगे, जब भी अपोजिटली चार्ज आयंस आके इसको इसके साथ इंटरेक्ट करेंगे तो ये फर्दर डीजनरेटेड फॉर्म के अंदर नहीं रहता है, ये स्प्लिट हो जाता है दो फॉर्म के अंदर, ठीक है? किस तरीके से? जो इसके तीन ऑर्बिटल होते हैं वो तो नीचे और जो दो ऑर्बिटल होंगे वो ऊपर। इन्हें बोला जाता है टी टू जी और इसे बोला जाता है ई जी। इनका जो एनर्जी लेवल होता है वो डिफरेंट डिफरेंट है। मान लो इस डी ऑर्बिटल के अंदर एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट था यहाँ पर, जो इलेक्ट्रॉन है जब तक ग्राउंड स्टेट के अंदर रहेगा, एनर्जी एब्जॉर्ब नहीं किया तब तक तो वो ग्राउंड स्टेट के अंदर है। जैसे ही इसे सुटेबल फ्रिक्वेंसी की लाइट मिलेगी ये तुरंत एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा और यहाँ से क्या करेगा, एक्साइटेड स्टेट के अंदर चला जाएगा। जब तक एनर्जी रहेगी इसके पास तब तक तो ये एक्साइटेड स्टेट के अंदर रह सकता है, लेकिन जैसे ही एनर्जी लूज आउट करना स्टार्ट करेगा तुरंत ये क्या करेगा, बैकवर्ड डायरेक्शन के अंदर मूव करना स्टार्ट करेगा और फिर से क्या करेगा, ग्राउंड स्टेट के अंदर आ जाएगा। तो जब ये वापस ग्राउंड स्टेट के अंदर आएगा उस टाइम पे जिस भी वेवलेंथ के कॉरस्पॉन्डिंग लाइट एनर्जी को इमिट करेगा वो ही कलर हमें नेक टाई से जो भी जिस भी कलर का हमें कंपाउंड दिखाई देता है वो उस रीजन की वजह से दिखाई देगा, ठीक है। तो ये होता है इनके कलर के पीछे रिस्पॉन्स। अब देखिए यहाँ पर हम जिस स्प्लिटिंग की बात कर रहे हैं उसको जाना जाता है क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग के नाम से। हम ये कह रहे हैं ना कि ये ऑर्बिटल जो है डिजनरेटेड रहे नहीं रहेगा, जैसे लिगेन आके इसे अप्रोच करेंगे, आयंस आके अप्रोच करेंगे, ये क्या करता है, दो भागों के अंदर स्प्लिट हो जाता है। तो इस स्प्लिटिंग को किस नाम से जाना जाता है, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग, और ये ही रिस्पॉन्सिबल होती है कलर ऑफ द कंपाउंड्स के पीछे। तो ऐसा होता किस रीजन की वजह से है, अब देखिए कम से कम जब भी ये डिजनरेटेड फॉर्म के अंदर आएगा, डिजनरेटेड फॉर्म स्प्लिटिंग फॉर्म के अंदर आएगी, तो इस ऑर्बिटल के अंदर कोई ना कोई ऐसा इलेक्ट्रॉन जरूर होना चाहिए जो इस लोअर ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट के अंदर एक्साइटेड होके जा सके, एनर्जी को एब्जॉर्ब करके हायर स्टेट के अंदर जा सके। ऐसे कंपाउंड जो इस चीज़ को शो कर पाएंगे, ऐसे आयंस जो इस चीज़ इस प्रोसेस को शो कर पाएंगे, स्प्लिटिंग को दिखा पाएंगे, सिर्फ वो ही कलरफुल होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। यानी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस प्रोसेस के लिए। अब हम अगर बात करें, जैसे देखिए स्कैंडियम एक कंपाउंड लेते हैं हम H two O whole six और ये है थ्री पॉजिटिव चार्ज के अंदर। स्कैंडियम मेटल की हम ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे, जो एच टू ओ होता है ये न्यूट्रल लिगेन होता है, इसके ऊपर चार्ज जीरो रहेगा। स्कैंडियम का निकालना है, हम इसे एक्स कंसीडर कर लें, H two O six time दिया हुआ है लेकिन चार्ज कितना है हर एक के ऊपर जीरो, is equal to क्या आ गया प्लस थ्री, क्योंकि यहाँ पे प्लस थ्री ले रखा है। तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये तो पूरा जीरो हो गया, तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया प्लस थ्री। स्कैंडियम कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर प्रेजेंट है यहाँ प्लस थ्री के अंदर। स्कैंडियम का एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी वन। कॉन्फ़िगरेशन जब हम लिखते हैं तो कैसे लिखेंगे स्कैंडियम का, Three D one four S two, क्योंकि ये प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर प्रेजेंट है तो तीन इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। इसके आउटर मोस्ट के अंदर तीन इलेक्ट्रॉन थे, दो एस में और एक डी के अंदर, और ये इसने क्या किया, एलिमिनेट करवा दिए, तो क्या बचा, three D zero four S zero. अब अगर डी के अंदर इलेक्ट्रॉन ही जीरो हो गया, इलेक्ट्रॉन ही नहीं बचा, तो क्या ये कलरफुल होगा ये कंपाउंड? नहीं होगा कलरफुल। क्यों? क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होना कंपलसरी है डी ऑर्बिटल के अंदर। अगर डी डी ट्रांजिशन होती है यहाँ पर, D D transition, D D transition का क्या मतलब है कि एक डी ऑर्बिटल से कहाँ जा रहा है, हायर डी ऑर्बिटल के अंदर, तो डी डी ट्रांजिशन की वजह से कलर शो होता है। अब इसके पास अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है ही नहीं तो डी डी ट्रांजिशन भी पॉसिबल नहीं होगी, तो जिस वजह से कलर भी शो नहीं करेगा। इसी तरीके से जो कंपाउंड होते हैं, जैसे है जिंक टू पॉजिटिव हो गया है ना, और आप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं helium, sorry mercury two positive है, गोल्ड पॉजिटिव है, कॉपर पॉजिटिव है, कैडमियम टू पॉजिटिव है, तो इन सब के अंदर इनका जो डी ऑर्बिटल है वो फुल्ली फिल्डेड है। कैसा है? फुल्ली फिल्डेड ऑर्बिटल है। जो डी ऑर्बिटल है वो फुल्ली फिल्डेड है, जिस रीजन की वजह से डी के अंदर टेन इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। अगर टेन के टेन फुल फिल्डेड है तो यहाँ पे सिक्स और यहाँ पे कितने आ जाएंगे, फोर, सिक्स और फोर कितने हो जाएंगे, कंप्लीट टेन हो गए। अब अगर पूरे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका फुल्ली फिल्डेड है तो ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में जा ही नहीं सकता इलेक्ट्रॉन, क्योंकि ये तो ऑलरेडी फुल्ली फिल्डेड है, तो कैसे जाएगा। तो इस रीजन की वजह से ये भी कलर शो नहीं करते हैं, कलरलेस होते हैं, या फिर इनके जो सॉल्ट होते हैं वो वाइट कलर के मिलेंगे। आई बात समझ में? लेकिन अगर कोई कंपाउंड है हमारे पास, फॉर एग्जाम्पल देखिए, अगर हमारे पास कोई कंपाउंड है, जैसे हम कंसिडर करते हैं यहाँ पे titanium H two O whole six और इसके ऊपर कितना चार्ज है, थ्री पॉजिटिव चार्ज दिखा दिया, तो टाइटेनियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, इसका होता है ट्वेंटी टू। कॉन्फ़िगरेशन जब आप लिखेंगे तो कितनी हो जाएगी, three D two four S two, ठीक है। अब three D two four S two है, ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है इसकी, प्लस थ्री टाइटेनियम की, क्योंकि ये तो न्यूट्रल लिगेंड है, जीरो हो जाएगा तो टाइटेनियम की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आएगी, प्लस थ्री। अगर प्लस थ्री में प्रेजेंट है तो थ्री डी वन रहेगा, दो इलेक्ट्रॉन इसके जीरो हो जाएंगे और एक इसमें से चला गया, डी में कितना बचा, एक, यानी स्प्लिटिंग यहाँ पे पॉसिबल है, डी डी ट्रांजिशन इस केस के अंदर पॉसिबल होगा। और अगर पॉसिबल है तो ये कैसा होगा, कलरफुल कंपाउंड होगा, कलरलेस नहीं होगा, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया, डी के अंदर अगर एक इलेक्ट्रॉन है, दो है, तीन है, पाँच है, तो उस टाइम के ऊपर ये कलर शो करेंगे, अदरवाइज कलर शो नहीं होगा। तो ये था इसके कलर के पीछे रीज़न। I hope आपको समझ में आया होगा। आप अपने नोट्स बना लें, उसके अंदर ये चीज़ें इंक्लूड करें, साथ साथ एनसीईआरटी और कंसेप्चुअल क्वेश्चंस इन यूनिट के जरूर पढ़ते जाएं। इंपॉर्टेंट यूनिट है, फाइव मार्क का जो क्वेश्चन होता है वो इसी यूनिट में से आना है आपका, एक क्वेश्चन फाइव मार्क का इसी यूनिट में से आना है, तो आप बहुत अच्छे तरीके से इसकी प्रिपरेशन साथ साथ करें, ठीक है। और ये जो है आपका डी ब्लॉक, इसके अंदर एक दो प्रॉपर्टीज़ और बची हुई हैं, वो और हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे।